गली गली घूमकर कुल्फी बेचने की आड़ में कट्टे कारतूस की बिक्री करने वाले उत्तर प्रदेश के युवक को सक्करदरा पुलिस ने पकड़ा है।
आरोपी जालिम नत्तू शाहू 35 वर्षीय, लोहदा करीब चित्रकूट उत्तर प्रदेश निवासी। जालिम तीन चार साल से nagpur में रहता है। खरबी के संकल्प नगर में किराए से रहता है। वही गर्मी में हाथ ठेले पर कुल्फी बेचता है, बाकी समय पर अलग अलग काम करता है। सक्करदरा पुलिस को उसके पास कट्टा कारतूस होने का पता चला। उसके कट्टा कारतूस बेचने के लिए ग्राहक की खोज में सक्करदरा तालाब के पास एक्टिवा से घूमने की भनक लगी। पुलिस ने योजना बनाकर उसे पकड़ा। उसके पास कट्टा और तीन कारतूस मिले। उसने चित्रकूट से बेचने के लिए लाना कबूल किया। चित्रकूट अपराध के लिहाज से काफी संवेदनशील जिला है। यहाँ के अपराधियों ने nagpur में समय समय पर अपराध की बड़ी घटनाओं को अंजाम दिया है। जालिम से कट्टा कारतूस, एक्टिवा तथा मोबाइल बरामद करके आर्म्स एक्ट का मामला दर्ज किया गया है।
अ, सदर अ, गुन्ह्याबाबत आम्हाला गुप्त बातमीदारामार्फत माहिती मिळाली की एक जालिम नत्तू शाहू नावाचा एक इसम हा दत्तात्रय अ, दत्तात्रय नगर फायर ब्रिगेड ऑफिसच्या जे पाठीमागेचा गल्ली आहे, जे अ, लेक गार्डन ते सोनझरी वस्त्याकडे जाते, त्या ठिकाणी तो व्यक्ती अ, एका टू व्हीलरवर आलेला असून तो कुणाला तरी विकण्यासाठी त्या ठिकाणी आलेला आहे, अशी आम्हाला गुप्त बातमीदारामार्फत माहिती मिळाली. त्यानुसार आम्ही डीबीचा स्टाफ सोबत घेऊन सदर घटनास्थळी गेलो असता अ, जालिम नत्तू शाहू नावाचा व्यक्ती हा मूळचा रहिवासी लोहदा अ, चित्रकूट म्हणजे उत्तर प्रदेशमधला असून अ, त्याला आम्ही ताब्यात घेतला असता सदर व्यक्तीजवळ एक अ, गावठी कट्टा आणि तीन जिवंत राऊंड आम्हाला त्याच्याजवळ अ, मिळून आले. सदर इसमाला आम्ही पोलीस ठाणे सक्करदरा इथे घेऊन येऊन त्याच्यावर अ, कायदेशीर कारवाई करण्यात आली आणि सदरचा व्यक्ती हा सध्या आमच्या लॉकअपमध्ये आहे आणि त्याचा अधिकचा तपास आम्ही पुढे करत आहोत. अ, हा सध्या nagpurमध्ये गेल्या दोन वर्षापासून इथे राहतो आणि तो कुल्फी विकण्याचं काम करतो किंवा सीझन वाईजनुसार तो वेगवेगळे धंदे करतो, म्हणजे, अ, हटठेला चालवणे किंवा फुटाणे विक्री हा व्यवसाय करतो. सध्या तो कुल्फीचा व्यवसाय करत आहे. अ, ह्याच्या आधी त्यांनी कट्टी विकल्याची आमच्यापाशी अधिकृत माहिती नाही आणि त्याचाच आम्ही आता तपास करत आहोत. अ, अधिकची माहिती भेटली नाही, तपास करत आहोत त्याचा आम्ही.
शहर में कई अपराधी कट्टे कारतूस की बिक्री कर रहे हैं। तीन माह पहले तहसील और गणेशपेठ पुलिस ने हथियार तस्कर रैकेट के खिलाफ मकोका की कार्रवाई भी की थी। इस रैकेट का सदस्य हसन बाग का कुख्यात पप्पू पटेल जमानत पर होने के बावजूद सक्रिय है। मकोका कार्रवाई का भी उस पर कोई असर नहीं हुआ। नंदनवन पुलिस का पप्पू गैंग को पहले संरक्षण रहा है। यह कार्रवाई डीसीपी विजयकांत सागर के मार्गदर्शन में पीआई अनिल ताकसांडे, पीएसआई विलास गोरे, कर्मचारी ज्ञानेश्वर बांते, धर्मेंद्र नितनवरे, गोविंद देशमुख, दीपक रोहने तथा नीलेश शेंद्रे ने की है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।